आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और जो बगल में जो बेल का आइकन है उसको दबाएं ताकि आपको जुन नोटिफिकेशन हो सही समय पे मिल सकें अज हम लोग कुछ मैथ का जो पिछले बार का जो क्वेश्चन रहा है यानि 60-60 का प्रिलिम नरी का जो क्वेश्चन रहा मैथ का उसको अम दो देखेंगे मैथ में दस क्वेश्चन पूछी जाते हैं और आपको दस क्वेश्चन का बनाना होता है निगेटिव मार्किंग नह है ज्यादा इंटर्मेडिट प्लसौफर यूफ कुछ गॉकुलियस टीग्रेजय कुछ वाइसा नहीं था तो क्वेश्चन जो जनेरल मैहत पड़ रहें तो वह तो आराम् velvet बदना सकते हैं तो अगर में देखेंगे तो परला क्वेश्चन को देखते हैं एक स civीश्चा नि तीन इस तरह से क्रमागत पूरांग है और ब्यंजक इतना है XQ प्लस 3Y माइनस 3 तिसका पहला चार्मा जो प्रथम चार्मानी है यानि पहला वेलू कितना है साथ है साथ लाने के लिए क्या करना होगा साथ लाने के लिए सबसे पहले तो आपको XQ प्लस 3Y जो है 10 होना चाहिए तभी तो 10 में से 3 घटेगा तो 7 होगा 10 लाने के लिए क्या होगा X का बोल रहा है कि आपका क्रमागत पूरांग है मतलब 1, 2, 3, 4 तरह से होगा X अगर एक लेते हैं तो होगा 1 प्लस और Y यहां पर 3 लेना होगा तभी तो 10 पुदा होगा और कोई option नहीं है तो Y का value यहां पर 3 होगा तो 1 प्लस 3 multiplied by 3 तो होगया 9 जोड़ एक 10 होगया 10 में से 3 घटाएंगे तो पहला value हमारा 7 मिल जाएगा अब उसी अधार पर हम लोग आगे का value का हम लोग निकाल सकते हैं अब कैसे निकलेगा तो एगर X का value हम लोग 2 लेते हैं तो कितना हो गया 8 हो गया 8 प्लस इसमें कुछ ऐसा हमको करना है कि हमारा value 20 आना है यानि 8 प्लस इसमें हमको 15 लाना होगा तभी तो 8 प्लस 15 होगा और 23 में से 3 गटाएंगे तो यहां पर Y हो जाएगा 5 तो Y का value हम पर vary कर रहा है अब X जो है क्रमागरत है तो उस तरह से आपका सारा data जो है 7, 20, 45 निकालेंगे तो यहां पर जौब का अंसर होगा वह होगा 155 नेक्स्ट क्येशन में देखें नेक्स्ट क्येशन है A, B, C किसी बेवसाय में 20 लाक रुपिये 7, 2, 1 क्यानुपात में लगाते हैं तो कुल लाब 18% होता है A को 30% B को 20% कर चुकाना है A का सुध लाब B के सुध लाब से कितना परतिसे दधीक है एक क्येशन थोड़ा साब को लेंदी लगेगा, कल्कुलेटिव लगेगा तो आपको इसमें फ़ासा टाइम जाएगा तो इस तरह को पहले दिमाग में रख लें कि इसमें आपका टाइम जाने वाला है तो ऐसे को आप या तो लास्ट में अटेंप्ट करें या पी जब समय आपको लगता है कि आपके प परसेंट 18% कितना होगा 20 लाख का 18% वैलू निकाल देंगे और फिजो वैलू आएगा उसको 7 to 1 के रेशियो में जो हमारा रेशियो प्रोपोर्शन हो गया तो 7 to 1 के अनुपात में उसको डिवाइड कर देंगे उससे हमको A का लाब मिल जाएगा B का लाब मिल जाएगा A का लाब है उसमें से 30% को टेक्स देना है 30% कर चुकाना है तो A का जो लाब है उसमें से 30% गटाएगा यानि A का जो लाब हो जाएगे हैं पर सुध वैलू जो होगा सुध लाब होगा A का 70% A multiplied by 70 by 100 तो उस तरह से निकाल देंगे B का भी निकाल देंगे A और B का दोनों का वै जाएगा और इसमें से आता ही जो को calculate करने के बाद आता है 206% आता है तो चुकि यहां पर कोई option है नहीं रिसी का इन इसको E option के साथ जाएंगे next question देखते हैं यदि surgical strike का code है तो metro train का कूट क्या होगा तो यहां पर हम लोग सबसे पहले समझेंगे कि surgical strike किस तरह से coding किया है तो यहां पर देखिए यहां पर सबसे पहली बात है कि आपको alphanumeric है यानि alphabetic आपको जानना चाहिए ABCD total alphabetic 26 है तो 26 का numbering आपको जानना चाहिए और उसी numbering का अधाय पर आप इसको value को इसको बना सकते हैं तो ace के लिए कितना हो तो ace के लिए होता है 199 जो है 19 अस्थान पर आता है टी आता है 20 अस्थान पर यहां पर क्या किया है वन प्लस नाइन को जोड दिया है तो कितना हो गया दस और दस का इसको वन मिल गया उसी तरह से अगर आप सब करते चले जाएंगे तो आपको 13979 इस तरह से आपको value निकल जाएगा एक का आपको पता चल गया तो दूसरा त पर आपको लेगा कि सारा pattern उसी को follow कर रहा है उसी तरह से strike के लिए भी same चीज है और यहां पर जो फिर हम लोग देखेंगे कि उसके उसी concern metro को हम लोग बठाएंगे कि aim के लिए कितना होगा तो इस तरह से इसका जो answer आता है वो आता है B इसमें सबसे बड़ी बात है कि यह reasoning का question complete reasoning का हो जाता है अगर आपको उस वक्त में अगर आपके दिमाग में सही से इसका formula आ गया तो बन जाएगा और नहीं तो फिर आपको elimination process आपको अपनाना होगा किसी तरह से कुछ-कुछ ऐसा चीज को चुनना होगा जो कि अलग से को छाट सकें तो उस आधार पर भी इसक स्वैम के घर में रहने वाले सरकारी करमचारी को निरूपीत करता है जो अशनातक है अशनातक अवस्य है यह question मेरे को कुछ ज्यादा समझ में नहीं आया मेरे कुछ कुछ पता नहीं चल रहा है कि question को कैसे answer दिया है BPSC इसको answer जो दिया है वो इसको C माना है BPSC के जो official answer के जो कि रिवाइड final answer की आया था उसके answer इसको कितना C माना है तो C माना यानि BHG लेकिन यहां पर मेरे कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्योंकि अगर question पुछ रहा है कि स्वैम के घर में रहने वाले सुभाविखा C दो है स्वैम के घर में here on a infamous am आप में पाइसा करें तो आप इसको जबर करें या और फ्रैस भुक पर बना कर आप पोस्ट कर सकते हैं, और till 15 रूपर और अंको तथ sans अच्फन च मैं का स्रेनि वागा स् Seaf पर के लिए कितना है , उसके लगता है कि पहला लेटर A है तो दूसरा लेटर C आता है तो C आने का मतलब कि एक का gap है यानि B कहाँ पी skip किया है C के बाद में है G यानि D E F यानि तीन का skip यानी odd number जो है skip करती है चला जा रहा है तो उसी अंशार से देखेंगे अगला में skip करेगा 5 पांच डिजिट को skip करेगा, तो क्या हो जाएगा, तो A के बाद C आता है, C के बाद G आता है, G के बाद हम आता है, तो H, I, J, K, L, तो यह 5 में लोगे skip करते हैं, तो हमारा जो आ जाएगा है, वो हमारा aim आ जाएगा, तो A, M से हमारा एक option तो eliminate हो आता है, B, लेकिन बाकी यहाँ पर तीन option अभी भी हैं, उसके बाद में हम लोग second वाला मिलाएंगे, second वाला में कितना है, 26 है, उसके बाद में 24 है, यहाँ पर दो घट रहा है, और उसके बाद में 20 है, यहाँ यहाँ पर 4 घट रहा है, तो सुभावी के अगला वाय में 6 घटेगा तो 20 में से हम लोग 6 घटाएंगे तो कितना हो जागा 14 तो यहाँ पर यहाँ पर तो मैच कर रहा है D, M और 14 लेकिन यहाँ पर तिसरा जो आपसन आता है E, यहाँ पर पता नहीं चल रहा है कौन सा इसको सरेनी को फॉलो कर रहा है तो हलाकि इसको BPSC इसको आपसन दिया है BPSC इसको अंसर दिया है D के दूप में लेकिन मैंने जो इसको बनाया था तो वो E आपसन दिया थे क्योंकि जो लास्ट वाला E आता है E के जगा पर V आना चाहिए तो अगर उससार फॉलो करता है तो लेकिन अगर आप लोग को जगा इसको बनाये होंगे तो आप इसको बताएं तो मैं आपको basically question बता रहा हूँ कि इस तरह के question आपको पूछेगा और आपको question को कैसे time को manage करना है क्योंकि आपको बहुत ज्यादा समय जाने वाला है इसमें तो आप सबसे पहला काम यहीं करेंगे कि इस question को सबसे last में attempt करेंगे जितना भी GS का question है बना देंगे उसके बाद में इसको बनाएंगे क्योंकि तब आपके पास समय बचता है तो इसको आप आराम से बनाए और नहीं तो फिर आपको सारा question तो बनाना ही यह क्योंकि इसमें negative marking है नहीं 56 का question में देखें तो किसी ब्यक्ति के मूल वेतन 3700 है उस पर महंगाई भत्ता 125 परसेंट से बढ़कर 132 होता है और जो tax है दोनों पर 20 परसेंट से बढ़कर 22 पर आता है तो यहां पर इस question को बनाएंगे तो 3700 पर 7700 पर निकालेंगे भत्ता 125 परसेंट इसमें हम लोग एड 24 को फेट्रेंट करेंगे और 165 परसेंट के बाद में जो पैसा जो आता है total currency बंद से करेंड़कर 19 उसी तरह से निकलेंगे 3700 पे 132 परसेंट एड़ कर देंगे और फिसमें से 22 परसेंट निकाल देंगे तिस क्वेशन को आप जेनरल मेथ के द्वारा जो मेथर्ड के द्वारा बना सकते हैं तो उस तरह से यह जो अंसर इसका आता है वह आता है 74 परसेंट वैसे एक्जेक्ट आता हैं जेलों देमेरा जो कुछिंट मेंदास होता है तो यहां पे आपको थोड़ा सफैन्फीजन हो owe सकता है मैं मैसेक्ट कुछ डिस्प्यूटेथ हाई अगर 57 का देखें तो संख्या सोग्षै नौन नाइन कीतने नाइन कितनी बार आता है तो यहृफ लिए आपकर ज तो इसको बनाने के लिए क्या करेंगे पहली बार थे कि 100 से 999 तक काम लोग कैसे करेंगे 100 से 200 के बिच में कितना आता है 20 डीजिट आता है 20 बार आता है 9 नंबर तो उसी तरह से 100 से 900 के बिच में करते करते कितना बार नोव आएगा यानि पहला डीजिट की बात कर दें तो यहां पर इस आजाएगा 100 को नाइन को सवार में इंट्रोडिउस के आजाएगा तो यहां से 100 एड करेंगे तो यहां पर हमादा अनसर हो जाएगा 280 जिस तरह से इसको बना सकते हैं और अठावन को खांचर में देखें तो यादर चीन फ्लस को यह तो सिंपल रिजिनिंग Alan को पॉणिन होंगे तो आपको जो दिया है कि इसमें दिया है कि यह प्लस को प्लस जो है गुनन को इंडिकेट करता है यानि plus के जगा पर आप गुना इंडिकेट करेंगे गुना के जगा पर जोड करेंगे और जो minus है उसके जगा पर हम लोग division करेंगे और plus जो है उसका मतलब difference करेंगे और जो greater than है इसको हम लोग कहेंगे equal to तो इस तरह से हम लोग value put करेंगे इसमें आपका सब में value put करना होगा तो value put करने के बाद में आपका यहाँ पर अंस्वर आ जाएगा और इसका answer जो है official की और इसका answer जो होगा वो होगा D तो इसको आप बना लेंगे और उसके बाद में अगे हम लोग question देखिए हम लोग 58 हो गया उनसेट का देखते हैं तो पानी के टंकी के ताल में यहां पर आपको जो है work and time वाला question हो गया तो पानी के टंकी के तल में छेद है ए तिथा B है दो छेद है और ए छेद खोलने पर भरी हुई प्लस 1 by 20 इसको 10 मिनट तक कर देंगे उसके बाद में कितना आएगा उसके बाद में आता है 5 by 6 आता है तो 5 by 6 आ जाता है तो 5 by 6 तो टंकी खाली हो जाता है 10 मिनट में यानि 10 मिनट में 5 by 6 टंक की खाली हुयाता है तो अब कितना बचा है 1 by 6 बचा 1 by 6 के लिए कितना लेगा तो चुकि यहाँ पर दिया हुआ है कि जो 10 मिनट तक दोनों छेद खोल कर छेद B बंद कर दिया जाता है 10 मिनट बाद छेद B बंद कर दिया आता है यानि सीप अब 6 एक करेगा है 6 एक बचछे एक काम करता है तो उसमें पर दिया हुआ है कि इसका जो काल करने की छमता कितना है 1 by 30 है कितना काम करना है उसको करना है 1 by 6 काम करना है तो उस अधा पर निकालेंगे तो यहाँ पर इसको जो समय हो जाएगा वो इसको मिल जाएगा 5 मिनट तो उस अधापे हम लोग निकालेंगे तो टोटल जो ठंकी खाली के में कहने में लगा तो सुरू में 10 मिनट तो लगा ही और उसके बाद में लगा 5 मिनट तो इस अधापे हम लोग इसको कहलेंगे कि यह हो गया तो टोटल जो कच्छे माल का खर्च यानी 120 डिग्री वाला का जो वैलू है उसको 30 लाग दिया हुआ है तो 120 डिग्री का 30 लाग दिया है तो उसके अधापे 90 डिग्री का भी निकल जागा 80 डिग्री का भी निकल जागा तो यदि मजदूदी का खर्च पांच परसेंट बढ़ता है तो मजदूदी का खर्च यहाँ पर कितना है 90 डिगरी के लिए जो हमारा वैलू निकलता है उसमें हम दो 5 परसेंट बढ़ा देगा याँ 105 बटा 100 कर देंगे तो वहाँ समको वैलू निकल जाएगा और यहाँ पर लिखा है कि अधि मजदूदी का 5 परसेंट बढ़ता है तो लाब को कॉंस्टेंट रखने के लिए अन्य खर्च में कितनी कटवाथी करना हो तो अन्य जो खर्च है है कि टोटल जो अगर 60 कौच्च न देहना पका साथ है तो कॉछ यहां हो सकता है कुछ अख कर यहां को में जा नहीं रखना है तो है और आपको सभशाने की आपको सबसे पहला साउधानी में नहीं बनाएं क्योंकि बहुत जयादा समय चला जाएगा और आपका वैलू कुछ ज्यादा इसमें एडिशन होगा यह नहीं को कि इस question को बनाएं या फी जीए से question का बनाएं दोनों का तो वैलू सेम है तो क्यों आप पहले जीए से question बना जो कि बहुत कम समय बन जाता है एक मिनट के अंदर बन जाता है उसके बाद पूछा जाता है वो जेनरली differentiation, integration वो calculus intermediate level का महत होता था लेकिन जो साथ बासर में question पूछा एक complete reasoning based था यानी जो SSC का महत होता है यानी complete reasoning based math था तो यहाँ पर जो SSC के तियारी कर रहे हैं जो अच्छे से तो वो तो सारी question को बना सकते हैं बाको यह students को थोड़ी problem हो सकती है तो आपको यहाँ पर heat and trial method को लेकर आपको बनाना होगा देनो के फ्रेंस thanks for watching अगर कोई दिक्कत होता है और कोई confusion है तो आप दिसको कमेंट बॉक्स पर लिखें मैं इसको जो करने बोहिश करेंगा ओके फ्रेंस बाए